नमस्कार दोस्तों हमार चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों जैसा कि मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो अपलोड किया था जो इंक्वेटर बनाये थे हम मुर्गी के अंडे से चूजी निकालने वाली मसीन उस मसीन में मैंने तीन तारिक अंडे रखे थे तो जैसा कि हमने देखेंगे कौन से कौन से अंडे में बदला वहा है इसा कि मुझे एक अंडे में कुछ बदलाव दिका है जिसमें से एक अंडे में जैसा कि आप देख सकते हैं एक अंडे में दरार आ चुकी है और उसके अनुसार हम यह के सकते हैं कि इसमें से चुजा निकलने वाला है तो अभी आप देख सकते हैं कि इस अंडे में दरार आ चुकी है और इससे चुजा निकलने वाला है लेट बग 10 गंटे बाद या 5-6 गंटे बाद निकल जाएगा इस में से चुजा अब देख आपने हमारा पहले वाला वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रेप्शन में लिंक दी वही वहां से आप देख सकते हैं उस वीडियो को जैसा कि में 13 गंटे हो चुके अब मैं अपना चुजा देख लेता हूँ अंडे में से निकला है के नहीं आप देख सकते हैं जैसा कि तारिक बावी से और 5 बच के 6 मिनिट हो रहा है अभी हाँ तो अब देख सकते अब देखते हैं अडे में से चुजा निकला है के नहीं ओ वाऊ अभु है अडे में से चुजा निकल चुका दुस्तो मृमस ने एक तम स यह अभी अभी एक दो कंटे पहले निकला है इसलिए ऐसा दिखाई दे रहा है यह देख लीजिए कि यह अभी हमसे डर रहा है तो जिसा कि मसीन से चुजे निकल चुके हैं अभी एक वीडियो को एक लाइक जरूर करना अगर आपको अमारी यह मसीन अच्छे लगी तो प्लीज लाइक कीजिए और अमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मैं इसी परकार के क्रियेटिव वीडियो बनाता रहता हूं तो दोस्तों कुछ दियान देने वाले बाते मैं बता रहा हूं जिसे यह आप इनकवेटर बनाते और उसमें एंडर रखते तो एक बात का दियान रखना है उसमें पानी डाली और उस पानी को रोज डालते रहिए क्योंकि जो हमने यह बल्ब लगा है उसके कारण पानी का वासव सर्जन होएगा और वहां से पानी गाइप हो जाएगा इसलिए आप उसे रोल जो बरतन रखते हैं आप बल्ब के नीचे तो उसमें पानी डालते रहे हैं रूच जैसे ही पानी कतम होता है तो उसमें पानी डाल दीजिए ताकि वो प्रोसेटिंग अच्छे से चले और ंडे को पहले 15 ंढ़ दिन तक 2 या 3 दिन बाद रुकृ के अंडे को उसकी दिट्सा की अनुसर विटरी डेंशा में बदलना है जैसे की अंडे सीधा थो उसे उटब कर देना है यह ऐसे अंडे पानी को पलटते जाना है ताकि हमारा अंडे के ही अंदर का प्रोहेटिंग झाल झाल झाल